हेलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए इंस्टेंटली दो मिनट में, यकीन मानिए दोस्तों, दो मिनट में भिंडी की ऐसी सब्ज़ी लेके आई हूँ जिसे आप बार बार बनाना चाहोगे। और भिंडी तो सभी का लोकप्रिय वेजिटेबल है। लोग इसे बहुत ही पसंद करते हैं और बहुत ही हेल्दी भी है। और बच्चे भी इस ट्रिक से अगर आप सब्ज़ी बनाओगे ना तो बच्चे क्या, बड़े भी इसे बहुत शौक से खाएँगे। और जिन्हें भिंडी नहीं बाई चांस नहीं पसंद है, वो भी इस भिंडी की सब्ज़ी के साथ सौ रोटी खा जाएँगे। इतनी डिलीशियस सुपर यम्मी है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। अगर आप कभी थके हुए हैं दोस्तों और कुछ बनाने का मन नहीं कर रहा है तो इंस्टेंटली आप ये भिंडी की सब्ज़ी बना सकते हैं दोस्तों। बहुत ही कम तेल मसाले के साथ आपको हेल्दी सब्ज़ी की रेसिपी बता रही हूँ दोस्तों। तो चलिए फटाफट से इस रेसिपी को देख लेते हैं कैसे बनता है। और वीडियो अच्छा लग जाए दोस्तों, आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ जाए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल ऐसी अच्छी अच्छी इंस्टेंटली सब्ज़ी की रेसिपी के लिए सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने दोस्तों आप देख सकते हो, खिज्जे वाली जो भिंडी होती है ना, बहुत सॉफ्ट वाली, वही भिंडी लिया है मैंने दोस्तों। टाइट जो जुआया हुआ होता है वो भिंडी बिल्कुल मत लीजिएगा, वो चबड़ चबड़ करता है और खाने में भी हेल्दी नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे मैंने लगभग अढ़ाई सौ ग्राम भिंडी ले लिया है। तो भिंडी को अभी मैंने वॉश नहीं किया है, एक नए ट्रिक के साथ हम भिंडी को वॉश करेंगे दोस्तों, जिससे ये एकदम नीट क्लीन एकदम हाइजीनिक भिंडी बन जाएगी, क्योंकि बाहर वगैरह से आता है और इसमें पेस्टिसाइड का भी इस्तेमाल किया रहता है, तो इसीलिए हम इसको इस ट्रिक से धोएंगे जिससे ये एकदम टोटली सेफ हो जाए और बच्चों के लिए भी बहुत ही हेल्दी हो जाए इस ट्रिक से धोने से। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक बड़ा सा पतीला मैंने ले लिया है और यहाँ में मैंने दो लीटर करीब मैंने पानी ले लिया है। गैस मैंने जला दिया है, इसमें बॉइलनेस नहीं आने देना है, बस हल्का सा थोड़ा सा ये हॉट हो जाए, थोड़ा सा, जिसमें हम उंगली दे सकते हैं। तो ये देखिए मैंने पहले ही गैस जला दिया था और इसमें उंगली दे रही हूँ, तो बस इतना ये गर्म हो गया है। तो इसमें हम सारे भिंडी दे दे रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, तो भिंडी आप जितना लोगे उस अनुसार आप पानी को लीजिएगा, जिसमें मेरी जो भिंडी है बढ़िया से डूब जाएगी। अब मैं गैस बंद कर दे रही हूँ दोस्तों, क्योंकि इसमें हमें बॉइलनेस नहीं आने देना है। और यहाँ पे हाफ स्पून करीब मैं नमक डाल दे रही हूँ दोस्तों। थोड़ा सा गर्म पानी और नमक देने से क्या होती है, कोई भी वेजिटेबल हमारा अच्छे से नीट और क्लीन हो जाता है दोस्तों, एकदम साफ़ सुथरा हो जाता है। जितनी भी गंदगी रहती है, जितना भी केमिकल रहता है, पेस्ट किया रहता है वेजिटेबल पे, वो अच्छी तरह से धुल जाता है। तो इसको मैं साफ़ कर लेती हूँ। पानी हमारा बस हाथ डूब सके उतना ही गर्म करना। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छे से भिंडी अब नीट और क्लीन हो गया है, अच्छे से वॉश हो गया है। देखिए पानी कितना मलिन हो गया है, एक ही वॉश में जो है पूरी भिंडी की गंदगी निकल गई है। अब चलिए हम आगे प्रोसेस कर लेते हैं।
यहाँ पे एक मैंने कॉटन वाली ये जो गमछी होती है, ये ले लिया है। आप कोई भी सूती का कपड़ा ले लीजिएगा। अब जो हमारी भिंडी है, उसमें थोड़ा सा पानी है, नमी है तो इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा इस पर डाल देते हैं और हमारी जो गमछी है, उससे पूरा पानी पोंछ लेते हैं, क्योंकि मुझे इस रेसिपी में पानी नहीं चाहिए, एकदम ड्राइनेस चाहिए। तो इसको ऐसे करके हाथों से रगड़ के हम पोंछ लेते हैं, जिससे इसकी पानी सूख जाए। बस एक मिनट के लिए अच्छे से पानी मैंने पोंछ दिया है। ये देखिए बढ़िया से ये ड्राई हो गई है। वैसे छोड़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैं एक मिनट के लिए इसको छोड़ देती हूँ ताकि जो भी कसर रहेगी पानी वगैरह सब सूख जाए। तो दोस्तों आप सारे भिंडी को हम कलेक्ट कर लेते हैं, अच्छी तरह से ये ड्राई हो गए हैं।
फ़ौरन से बहुत ही टेस्ट फ्लेवर बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे हाफ़ स्पून करीब मैंने जीरा ले लिया है, साबुत जीरा। यहाँ पे एक चम्मच भर के हम मीठा वाला सौंफ लेंगे और यहाँ पे एक चम्मच करीब हम मस्टर्ड सीड लेंगे दोस्तों। ब्लैक सरसों बहुत ही टेस्ट फ्लेवर बढ़ा देता है भिंडी की सब्ज़ी में। और साथ ही साथ यहाँ पे हम पिंच भर हींग ज़रूर लेंगे दोस्तों। हींग से टेस्ट फ्लेवर बढ़िया आता है तो आप हींग ज़रूर दीजिएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे सूखी हुई दो मिर्ची है, लाल वाली वो भी ले लीजिएगा। और यहाँ पे बे लीफ है, ये भी दीजिएगा तड़के में तो बहुत बढ़िया आएगा ये सब्ज़ी का टेस्ट। अब हम इसको साइड रख देते हैं, एक बॉल और लेते हैं और एक छोटी सी तैयारी करेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच भर के दोस्तों आप देख सकते हो धनिया का पाउडर है। साथ ही साथ यहाँ पे एक चम्मच भर के हम रेड चिली पाउडर देंगे। साथ ही साथ यहाँ पे वन फोर्थ करीब हम टर्मरिक पाउडर देंगे और यहाँ पे गरम मसाला वन फोर्थ करीब हम देंगे। सारे मसालों को हम चार से पाँच गरम पानी जो है एकदम खौला हुआ पानी है, थोड़ा सा ठंडा कर लिया था और वही पानी में हम इन सारे मसालों को फूलने के लिए छोड़ देंगे। इससे क्या होंगे कि हमारे मसाले जो है इसमें आधा पक जाएँगे और बहुत ही सॉफ्ट हो जाएँगे। एक मसाले में जो खड़खड़ा सा होता है ना, वो नहीं रहेगा। आप ये कुकिंग टिप्स है, जब भी कभी आप मसाले को इस तरह से घोल के आप सब्ज़ी में ऐड करोगे तो आप थोड़ा सा गर्म पानी में ही इस तरह मसाले को फुला लीजिएगा। और ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आ रहा है, इसको हम साइड रख देते हैं।
तो दोस्तों भिंडी को आप आगे से ऐसे करके काट लेंगे और पीछे से ऐसे काट लेंगे। अगर आपकी भिंडी बड़ी है तो बीच से ऐसे दो भागों में डिवाइड कर लीजिएगा, नहीं तो इतनी छोटी भिंडी आती है तो उसको आगे और पीछे से काट के मात्र ऐसे करके दो भागों में हमें चीरा लगाना है। दोस्तों देखिए दोस्तों, बस दो भागों में हमें सारे भिंडी को काटना है। इसी तरह से ये देखिए सेकेंड वाला भी हमने बीच से चीरा लगा दिया है। ऐसे कर करके सारे भिंडी को काट के एक बड़े से बर्तन में हमें ट्रांसफ़र करना है, बड़े से बर्तन में रखना है। तो सारे भिंडी को इसी तरह से मैं कट कर ले रही हूँ और बड़े से बर्तन में रख ले रही हूँ। तो ये लीजिए दोस्तों, सारे भिंडी को हमने कट कर दिया है। अब इसमें फटाफट से हम फ्लेवर ऐड करते हैं, जिससे ये जो हमारी रेसिपी है भिंडी की सब्ज़ी बेस्ट होने वाली है, सबसे अच्छी भिंडी की रेसिपी होने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने हाफ़ स्पून टर्मरिक पाउडर दे दिया है। साथ ही साथ यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो एक चम्मच भर के इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे। अब यहाँ पे एक चम्मच भर के दोस्तों, अब साथ ही साथ इसका टेस्ट और फ्लेवर बढ़ा देगा दोस्तों। यहाँ पे चाट मसाला है तो एक चम्मच भर के आप इसमें चाट मसाला डाल दीजिएगा। आप चाहो तो आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो नमक आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकते हो। मसाला भी इनफैक्ट आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग बढ़ा या घटा सकते हो। तो जैसा सॉल्टी मुझे पसंद है, हाफ़ स्पून करीब मैंने इसमें सॉल्ट दे दिया है।
तो दोस्तों सारे फ्लेवर ऐड कर दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मसाला है, मतलब आम के अचार का मसाला का ऑयल है, मस्टर्ड ऑयल। ये काफ़ी पका हुआ ऑयल होता है और इसका टेस्ट फ्लेवर बढ़िया होता है दोस्तों। तो मैं आम के अचार का ऑयल ही इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें। आप देख सकते हो कितना बढ़िया इसका टेस्ट खुशबू आता है। तो आप सिंपल वाले मस्टर्ड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे दो से तीन चम्मच मैं मस्टर्ड ऑयल डाल रही हूँ अचार का।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो बेसन है, तो यहाँ पे अढ़ाई से तीन चम्मच करीब हम इसमें बेसन डालेंगे।
तो सारे मसाले सारे फ्लेवर हमने ऐड कर दिए हैं। अब इनको आप हाथों से मिला लीजिए या फिर दोनों हाथों से गमली को पकड़ के टोस्ट कर लीजिए, अच्छे से मिल जाएंगे। इस स्टेज पे सारे फ्लेवर देने से क्या होगा कि भिंडी के अंदर अंदर तक आपका जो पूरा टेस्ट फ्लेवर है मसाले का, वो भिंडी के अंदर तक चला जाएगा दोस्तों। तो अच्छे से मिला लीजिए दोस्तों। देखिए भिंडी को सुखाना इसीलिए ज़रूरत था क्योंकि आप जब इस स्टेज पे हम सारे मसाले ऐड किए हैं तो इसमें मॉइस्चर जो है पानी नहीं छूटा हुआ है दोस्तों। ये देखिए एकदम सूखा सूखा है और सब्जी बहुत बढ़िया बनेगा दोस्तों। तो वन ऑफ द बेस्ट भिंडी सब्जी रेसिपी बनने वाली है दोस्तों। आप बार बार इसी ट्रिक से बनाओगे क्योंकि इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आने वाला है। तो सारे मसाले हमने कोट कर दिए हैं इसमें। दोस्तों मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। अब हम इसमें चार से पाँच चम्मच करीब हम इसमें मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। मस्टर्ड ऑयल में ये रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनेगी। मस्टर्ड ऑयल है और मस्टर्ड ऑयल बढ़िया से कड़क गई है, धुआं भी निकल रहा है। गैस का फ्लेम एकदम कम कर दीजिएगा इस स्टेज पे क्योंकि छींटा उड़ेगा। मस्टर्ड सीड हमने डाला है और जो भी फ़ौरन हमने डाला हुआ था वो सारे के सारे इसमें दे देते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे ग्रेट किया हुआ अदरक है दोस्तों, आप देख सकते हो एक इंच, तो ये भी इस स्टेज पे दे देते हैं। टेस्ट फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है जिंजर का। सब कुछ फ़ौरन कड़कने के बाद हमारा जो मसाला भिंडी था वो इसमें ऐड कर देते हैं दोस्तों। सारे के सारे भिंडी हम इसमें डाल देते हैं। तो दोस्तों सारे भिंडी हमने डाल दिए हैं।
अब इसको बढ़िया से हम मिला लेते हैं। गैस का फ्लेम हम एक मिनट तक थोड़ा सा हाई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे ही इसको बिना ढक्कन लगाए हुए हमें भूनना है। तो दोस्तों, भिंडी जो है सारे वेजिटेबल में सबसे हेल्दी होता है दोस्तों, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में फॉलिक होता है, पोटेशियम होता है, विटामिन सी होता है, कैल्शियम होता है दोस्तों। फॉलिक एसिड जो होता है दोस्तों, हीमोग्लोबिन को बढ़ाने का काम करता है। हमारे शरीर में अगर हीमोग्लोबिन की समस्या है तो उनको भिंडी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। साथ ही साथ जो पोटेशियम होता है, एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, जो हमारे शरीर में समय से पहले बुढ़ापा आने को रोकता है। साथ ही साथ जो हार्ट के पेशेंट हैं उनके लिए भी ये भिंडी बहुत ही लाभकारक है और विटामिन सी और कैल्शियम इसमें भरपूर मात्रा में है। तो टोटली ये बहुत ही हेल्दी है हमारे लिए। ये वेजिटेबल जो है भिंडी बहुत ही हेल्दी है। तो जिनको नहीं पसंद है, जो नाक सुकड़ते हैं, उनको किसी न किसी बहाने भिंडी का सेवन ज़रूर करना चाहिए। कैसे भी भिंडी खाना चाहिए, सूखी सब्जी हो, चाहे रसेदार हो, चाहे भुजिया हो, जैसी हो, भिंडी अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। सबसे खास बात इसमें बीटा कैरेटिन है, जो आँखों के लिए, जिनको आँखों की समस्या है उनके लिए भी भिंडी लाभकारक है। भिंडी ज़रूर खाइए। और साथ ही साथ डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ही बढ़िया है, डायबिटिक को कंट्रोल करता है दोस्तों। साथ ही साथ जिनको कॉन्स्टिपेशन की समस्या है उनके लिए भी ये उत्तम सब्जी है दोस्तों। ठीक में आप इसका चार दिन सेवन ज़रूर कर सकते हैं, बहुत ही हेल्दी होती है। तो दोस्तों देखिए, एक मिनट में ही भूनते भूनते हमारी जो भिंडी है बहुत जल्दी सॉफ्ट हो गई है, आप देख सकते हो दोस्तों। और इसकी खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है क्योंकि इसमें ब्लैक सरसों का हमने फोरन दिया है। बहुत ही बढ़िया सब्जी बनने वाली है दोस्तों। और एक चीज़ आपने नोटिस किया होगा, टमाटर बहुत महँगी हो गई है दोस्तों। भी आवश्यकता नहीं है टमाटर कितना भी महँगा हो जाए दोस्तों। और इसमें मैंने प्याज लहसुन का भी इस्तेमाल नहीं किया है। विदाउट प्याज लहसुन और टमाटर के हम ये बहुत ही बेहतरीन सब्जी बनाने वाले हैं दोस्तों। उंगलियां चाट चाट के आप खाओगे और जब टिफ़िन में ले जाओगे दोस्तों तो आपके दोस्त भी अपना लंच छोड़ के इस प्यारी सी भिंडी की सब्जी के फ़ैन हो जाएंगे। और जब भी आप ये सब्जी ले जाओगे तो आपकी टिफ़िन सारे की सारी चट कर जाएंगे दोस्तों। तो चिंता मत कीजिए, बिना टमाटर लहसुन प्याज की आज हम ये प्यारी सी सब्जी बना रहे हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं हमारी जो ऑयल है, ऑयल रिलीज़ हो गई है। बस बातों ही बातों में और एक मिनट में ही हमारा ये जो भिंडी है अच्छे से भुना गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब जो हमने यहाँ पे मसाला गर्म पानी में मसाला घोल के रखा था, ये मसाले भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब इन्हें पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब सारे के सारे जो हमारे मसाले के घोल हैं इनमें डाल देते हैं दोस्तों। ये देखिए, तो दोस्तों सारे मसाले के घोल हमने इसमें डाल दिए हैं। मुझे ये भिंडी जो है सूखी बनानी है, इसीलिए मैंने कम पानी का इस्तेमाल किया था मसाले को घोलते समय। अगर आपको काफ़ी इसमें रसा चाहिए होगा तो आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी, गर्म पानी एडजस्ट कर लीजिएगा। अब एकदम लो टू मीडियम हम गैस कर देंगे दोस्तों। नमक मैंने नहीं डाला क्योंकि नमक मैंने इसमें तभी मिला लिया था भिंडी में और साथ ही साथ इसमें चाट मसाला भी इस्तेमाल किया है तो नमक उस अकॉर्डिंग मैंने डाला है सब्ज़ी में। अगर आपको नमक चाहिए होगा तो आप नमक ऐड कर लीजिएगा। बस हमारी टोटल भिंडी बनके रेडी हो गई है। इसको ढक्कन लगा के हम दोस्तों थर्टी सेकेंड के लिए पकने देते हैं लो टू मीडियम पे, क्योंकि हमारी टोटल सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। तो दोस्तों थर्टी सेकेंड हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, सारे ऑयल रिलीज़ हो गए हैं और डेढ़ मिनट में आपकी ये सब्ज़ी, बढ़िया सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। इसका कलर देख सकते हैं, इसकी खुशबू बहुत बढ़िया आ रही है। बस गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए इस स्टेज पे। दोस्तों, अब हम इस स्टेज पे ये हरी मिर्ची है तो गैस बंद कर दिया है। अब हम इसमें हरी मिर्ची डाल देते हैं, चीरा लगा के डाले हैं, क्योंकि फ़ौरन में नहीं डाला क्योंकि हमने लाल मिर्ची डाली हुई थी। और इस स्टेज पे मिर्ची देने से क्या होगा कि जब आप खाओगे तो मिर्ची का जो कच्चेपन का जो टेस्ट होता है मिर्ची का बहुत बढ़िया आएगा। और यहाँ पे फ्रेश फ्रेश हम कोरिएंडर लीफ दे देते हैं, आप चाहो तो इसको स्केप कर सकते हो, लेकिन देने से टेस्ट फ्लेवर बहुत बढ़िया आएगा। और अभी ये गर्म है तो इसको एक बार हम अच्छे से मिला लेते हैं दोस्तों हमारी अचारी मसाला भिंडी को। और मिलाने के बाद ये जो हमारी हरी मिर्ची है और कोरिएंडर लीफ ढक्कन लगा देंगे क्योंकि गर्म है, तो उसके बाद ये थोड़ा सा इसको एक मिनट के लिए छोड़ दीजिए, उसी में पक जाएगा। तो दोस्तों एक मिनट हो गया है, हमारी धनिया पत्ता और ये जो मिर्ची है काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। अब ये आपका सर्व करने के लिए ये सब्जी रेडी है। तो ये लीजिए दोस्तों, माउथ वाटरिंग आपकी इंस्टेंटली डेढ़ से दो मिनट में आपका अचारी मसाला भिंडी बनके रेडी हो गई है। हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इतना इंस्टेंटली इतना लाजवाब आपने भिंडी की सब्जी कभी नहीं खाई होगी। कम तेल, कम मसाला और ज़्यादा लॉन्ग प्रोसेस भी नहीं है, बहुत ही सुपर यमी है। आप सारी भिंडी की रेसिपी खाना भूल जाओगे। ना तो इसमें टमाटर है, ना तो कोई क्रीम है, ना तो दही है, ना तो इसमें कोई पेस्ट है और ना ही लहसुन प्याज है। बिना ग्रेवी की ये एकदम चटपटी इंस्टेंटली आपकी भिंडी की रेसिपी बनके रेडी हो गई है। मैं नज़दीक से भी दिखा दे रही हूँ दोस्तों, कितना खुशबूदार और कितना डिलीशियस लुक है इसका, उतना ही खाने में ये बहुत ही बढ़िया है दोस्तों। तो एक बार आप इस ट्रिक से इस हेल्दी रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा। बच्चे से बड़े सारे उंगलियाँ चाट चाट करके प्लेट फिनिश कर देंगे और एक की बजाय सौ रोटी खा जाएँगे। रोटी, पूड़ी, पराठा, नन, चावल जिसके साथ भी आप खाओ, उसका स्वाद सौ गुना बढ़ा देंगे दोस्तों। इंस्टेंटली सब्ज़ी है, जब कभी आप थके हुए हो, कुछ बनाने का मन नहीं है और भिंडी रखी है तो फटाफट से आप ये रेसिपी इस ट्रिक से बनाइए और खाने का आनंद लीजिए दोस्तों। बहुत ही बढ़िया है, सुपर सुपर इजी और सुपर डिलीशियस ये भिंडी की रेसिपी है। अचारी मसाला भिंडी आप एक बार इस ट्रिक से बनाइए। तो आप जब खाने के लिए बैठोगे तो इसका टेस्ट फ्लेवर और बढ़ा देगा दोस्तों। ये देखिए नेचुरल जो लेमन है, लेमन का रस आप खाते समय इसमें डाल लीजिएगा तो ये इजी टू डाइजेस्ट हो जाएगा, फ़ूड इजी टू डाइजेस्ट हो जाएगा और टेस्ट फ्लेवर इसका बहुत ही अधिक मात्रा में बढ़ा देगा दोस्तों। ये नेचुरल खटास है दोस्तों, जिससे कोई भी सब्ज़ी और रेसिपी की टेस्ट बढ़ जाती है। इंस्टेंटली और प्यारी सब्ज़ी से मिलती हूँ इंस्टेंटली सब्ज़ी की रेसिपी से, बिना लहसुन, प्याज, टमाटर के। तब तक आप ये रेसिपी फुल फैमिली इंजॉय कीजिए और इसका लुत्फ़ उठाइए। लुत्फ़ उठाते उठाते मुझे याद कीजिए, खुश रहिए, आबाद रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपनी इस प्यारी सी दोस्त को ये प्यारी सी रेसिपी ट्राई करके याद करते रहिए। Bye bye, take care.